प्रश्न नौ, एक व्यापारी ने एक रुपये के पाँच की दर से एक हज़ार नींबू खरीदकर एक रुपये के चार की दर से बेच दिया तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो प्रश्न में क्या कह रहा है कि एक व्यापारी ने एक रुपये के पाँच की दर से एक हज़ार नींबू खरीद कर, तो देखिए एक रुपया में पाँच नींबू खरीदा है, ठीक है, एक रुपये के पाँच की दर से, तो एक रुपया में पाँच नींबू खरीदा है, तो एक रुपया में पाँच नींबू, तो हम लिखेंगे पाँच नींबू का मूल्य, पाँच नींबू एक रुपया के पाँच की दर से कह रहा है, यानी एक रुपया में पाँच नींबू की दर से एक हज़ार नींबू खरीदा है, तो पाँच नींबू, पाँच नींबू का क्रय मूल्य, पाँच नींबू का क्रय मूल्य बराबर एक रुपया। पाँच नींबू का क्रय मूल्य कितना है? एक रुपया, ठीक है। पाँच नींबू का क्रय मूल्य एक रुपया दिया हुआ है, क्योंकि एक रुपये के पाँच की दर से, यानी एक रुपया में पाँच नींबू खरीदा है, तो पाँच नींबू का क्रय मूल्य बराबर एक रुपया। तो एक नींबू, एक नींबू का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा? एक बटा पाँच रुपया। देखिए पाँच नींबू का क्रय मूल्य एक रुपया दिया हुआ है यहाँ पे, पाँच नींबू का क्रय मूल्य एक रुपया, क्योंकि एक रुपये के पाँच की दर से एक हज़ार नींबू खरीदा है, यानी एक रुपया में पाँच नींबू, ठीक है। तो पाँच नींबू का क्रय मूल्य है एक रुपया, इस तरह लिख देंगे। तो एक नींबू का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा? एक को पाँच से भाग दे देंगे, एक बटा पाँच रुपया। तो एक हज़ार नींबू का क्रय मूल्य, तो एक हज़ार नींबू, एक हज़ार नींबू का क्रय मूल्य, एक हज़ार नींबू का क्रय मूल्य बराबर कितना हो जाएगा? तो एक बटा पाँच गुना एक हज़ार, तो एक नींबू का क्रय मूल्य कितना है, एक बटा पाँच। तो एक हज़ार नींबू का क्रय मूल्य हो जाएगा एक बटा पाँच गुना एक हज़ार, यानी एक नींबू का क्रय मूल्य जितना है उससे एक हज़ार नींबू का, एक हज़ार नींबू को गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच से देखिए इसको काट लेंगे, पाँच दूना दस यानी दो सौ रुपया। कितना आ गया, दो सौ रुपया। तो एक हज़ार नींबू का क्रय मूल्य हम इस तरह निकाल लेंगे, यानी एक हज़ार नींबू उस व्यापारी ने दो सौ रुपया में खरीदा है, ठीक है, एक रुपया के पाँच की दर से। तो एक हज़ार नींबू का क्रय मूल्य कितना हो गया, दो सौ रुपया, यानी दो सौ रुपया में एक हज़ार नींबू खरीदा है। तो ये तो आ गया क्रय मूल्य, एक हज़ार नींबू का क्रय मूल्य आ चुका है दो सौ रुपया। अब एक हज़ार नींबू का विक्रय मूल्य निकाल लेते हैं, तो लिखेंगे, अब कह रहा है एक रुपये की चार की दर से, अब एक रुपया में चार नींबू बेच रहा है, ठीक है, एक रुपया में चार नींबू बेच रहा है, खरीदा था एक रुपया में पाँच नींबू, देखिए एक रुपये के पाँच की दर से, यानी खरीदा था एक रुपया में पाँच नींबू, लेकिन बेच रहा है एक रुपया में चार नींबू। तो हम लिखेंगे चार नींबू, चार नींबू का विक्रय मूल्य, चार नींबू का विक्रय मूल्य बराबर एक रुपया, ठीक है। कैसे बेच रहा है, क्योंकि उसको फ़ायदा कमाना है, तो एक रुपया में पाँच नींबू खरीदा था लेकिन एक रुपया में चार नींबू बेच रहा है, ठीक है। कोई भी दुकानदार फ़ायदा के लिए ही बेचेगा। तो यहाँ पे चार नींबू का विक्रय मूल्य कितना है, एक रुपया। तो एक नींबू, एक नींबू का विक्रय मूल्य बराबर कितना हो जाएगा, एक बटा चार रुपया। तो चार नींबू का विक्रय मूल्य है एक रुपया, तो एक नींबू का विक्रय मूल्य एक बटा चार, यानी एक को चार से भाग दे देंगे तो एक नींबू का विक्रय मूल्य हो जाएगा एक बटा चार रुपया। अब हम एक हज़ार नींबू का विक्रय मूल्य निकाल देते हैं, तो एक हज़ार नींबू का विक्रय मूल्य बराबर क्या हो जाएगा, तो एक नींबू का विक्रय मूल्य कितना है, एक बटा चार, तो एक बटा चार में एक हज़ार गुना कर देंगे। एक नींबू का विक्रय मूल्य है एक बटा चार, तो एक हज़ार नींबू का विक्रय मूल्य एक बटा चार गुना एक हज़ार। अब चार से एक हज़ार, पच्चीस चौक सौ, यानी दो सौ पचास बार में, तो दो सौ पचास रुपया। अब यहाँ पे साफ पता चल रहा है कि एक हज़ार नींबू उस व्यापारी ने दो सौ रुपया में ख़रीदा है और बेचा है कितना में एक हज़ार नींबू को दो सौ पचास रुपया में। तो देखिए फ़ायदा हो रहा है यहाँ पे, लाभ हो रहा है पचास रुपया, क्योंकि ख़रीदा था दो सौ रुपया में एक हज़ार नींबू और बेच रहा है दो सौ पचास रुपया में, तो विक्रय मूल्य ज़्यादा है। ठीक है, विक्रय मूल्य ज़्यादा है तो हम लिखेंगे लाभ बराबर, तो लाभ हो रहा है यहाँ पे, तो लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। तो विक्रय मूल्य कितना है दो सौ पचास माइनस क्रय मूल्य है दो सौ रुपया, यानी कितना आ गया पचास रुपया। तो उसको लाभ कितना हो रहा है पचास रुपया। एक हज़ार नींबू बेचने में उसको पचास रुपया का लाभ हो रहा है। ठीक है, तो अब हम लाभ प्रतिशत निकाल लेते हैं। तो लिखेंगे लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत बराबर लाभ बटा क्रय मूल्य, लाभ बटा क्रय मूल्य गुना सौ, प्रतिशत बदलना है इसलिए सौ से गुना करेंगे। तो लाभ प्रतिशत निकालने के लिए लाभ को क्रय मूल्य से भाग देंगे और सौ से गुना कर देंगे। तो लाभ कितना आया है पचास रुपया, लाभ कितना आया है पचास बटा क्रय मूल्य कितना है, तो देखिए एक हज़ार नींबू का क्रय मूल्य है दो सौ रुपया। ठीक है, एक हज़ार नींबू का क्रय मूल्य है दो सौ रुपया, तो हम यहाँ पे लिख देंगे बटा में दो सौ। क्रय मूल्य को लिखना है तो एक हज़ार नींबू का क्रय मूल्य कितना है दो सौ रुपया और गुना सौ कर देंगे। तो दो शून्य से दो शून्य काट देंगे, दो से पचास कितना बार में कट जाएगा पच्चीस बार में, यानी कितना आ गया पच्चीस प्रतिशत। तो लाभ प्रतिशत कितना हो गया पच्चीस प्रतिशत। तो क्या पूछ रहा था यहाँ पे, उसका उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए, यानी उसको पच्चीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है। तो प्रश्न नौ इस तरह से हल करेंगे।